नमस्कार, मैं हूं काव्या कौशिक और आप देख रहे हैं Bihar InShots. Bihar सरकार स्वास्थ्य व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए लगातार कोशिश कर रही है। आपको बता दें कि इसको लेकर मिशन 60 भी चलाया जा रहा है, जिसके तहत बिहार के अस्पतालों का कायाकल्प किया जा रहा है। वहीं बता दें कि अब बिहार के सरकारी अस्पतालों में emeregency को लेकर डॉक्टरों की टीम गठित की गई है। वहीं बता दें कि अब दूसरी पाली के लिए भी आपको पंजीयन कराना होगा। आपको ये खबर हम विस्तार में बताते हैं। अब बता दें कि आपातकालीन सेवा के लिए Emergency Medical Team का गठन किया गया है। साथ ही अस्पतालों में दूसरी पाली में भी निबंधन हुआ करेगा। शाम में चलने वाले ओपीडी को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग ने यह निर्णय लिया है। विभाग के अपर मुख्य सचिव विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत की ओर से यह बाबत आदेश जारी कर दिया गया है। यह आदेश तत्काल प्रभाव में लागू होगा। अस्पतालों में शाम की ओपीडी की अवधि मार्च से अक्टूबर के बीच शाम चार बजे से छः बजे तक, जबकि नवंबर से फरवरी के बीच दोपहर तीन बजे से शाम पाँच बजे तक रहेगा। वहीं केंद्र सरकार ने आपातकालीन सेवा और ट्रॉमा सेंटर के बीच सहयोग पर जोर दिया है। स्वास्थ्य मंत्रालय के सचिव राजेश भूषण की अध्यक्षता में आयोजित सेमिनार में इस पर सहमति बनी है। साथ ही इसके तहत Emergency Medical Team का भी गठन किया जाएगा। बिहार से इस सेमिनार में राज्य स्वास्थ्य समिति के एसपीओ डॉक्टर अभिषेक कुमार सिन्हा शामिल हुए। उन्होंने पंचायती राज प्रतिनिधियों को इसमें जोड़ने की बात कही। नेशनल Emergency Medical Team की पहल का उद्देश्य आपदाओं और सार्वजनिक स्वास्थ्य आपात स्थितियों में जवाब में स्वास्थ्य सेवा और जनशक्ति की तैनाती पर पारंपरिक उत्तरदायी तैयार करने की और सुधारने का भी दिशा निर्देश दिया है। स्वास्थ्य विभाग ने चिकित्सकों की वरीयता तय करने के लिए सात सदस्यीय समिति बनाई गई। समिति का अध्यक्ष संयुक्त सचिव सुधीर कुमार को बनाया गया है। अभी बिहार स्वास्थ्य सेवा संवर्ग के चिकित्सकों की वरीयता वर्ष 2008 तक और अप्रबंधिक वरीयता वर्ष 2019 में निर्गत है। इसके बाद चिकित्सा पदाधिकारियों की नियुक्ति हुई है, लेकिन इनकी वरीयता तय नहीं हुई है, इसलिए यह समिति बनाई गई है ताकि चिकित्सकों की वरीयता तय की जा सके। तो आपने देखा कि किस तरीके से बिहार सरकार लगातार स्वास्थ्य पे काम करने को लगी हुई है। वहीं बता दें कि एक तरफ जहां मिशन 60 चलाई जाती है ताकि बिहार के तमाम अस्पतालों को ठीक किया जा सके और मरीजों को कोई परेशानी न हो, इसके लिए तमाम कार्य किया जा रहा है। वहीं आपको बता दें कि अब emeregency सेवा में भी डॉक्टरों की टीम गठित की जाएगी। वहीं अगर दूसरी पाली में अगर आपको ओपीडी में नंबर लगाना है तो आपको फिर से पंजीयन कराना होगा। आपको बता दें कि बिहार सरकार लगातार इस अस्पतालों के काम करने पे लगी हुई है। आपको बता दें कि मरीजों को कोई दिक्कत ना हो, इसके तहत बिहार सरकार जो है काम कर रही है और मिशन 60 भी चलाया जा रहा है ताकि मरीजों को किसी और देश या फिर किसी और राज्य में जाकर अपना इलाज ना कराना पड़े, उनका इलाज जो है बिहार में ही हो जाए, सही तरीके से हो जाए। इसके लिए बिहार सरकार से लेकर तमाम स्वास्थ्य विभाग भी अब काम करने पे उतर गई है। तो फिलहाल के लिए खबर में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।